हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम देखने वाले हैं लोक विधि विज्ञान ethnomethdology के बारे में कुछ जानकारी। तो सामाजिक विज्ञान के परिप्रेक्ष्य में ज्ञान एवं सामाजिक जीवन के विश्लेषण के लिए एक महत्वपूर्ण शाखा के रूप में लोक विधि विज्ञान या ethnomethdology का उद्भव घटना परिप्रेक्ष्य के प्रभाव में अमेरिकी समाजशास्त्री हैराल्ड गारफिंकल के बौद्धिक प्रयासों से हुआ है और 1960 के दशक में। तो यहाँ से दो क्वेश्चन पूछता है कि घटना क्रिया, घटना विज्ञान के परिप्रेक्ष्य में लोकविधि विज्ञान किसने प्रतिपादित किया है, तो हेराल्ड गारफिंकल। और किस दशक में, यह पिछले ईयर आ चुका है कि किस दशक में एथनोमेथडो लोक विधि विज्ञान आया, तो 1960 के दशक में इसका प्रतिपादन हुआ था। और कहाँ हुआ था? अमेरिका में। 1967 में प्रकाशित पुस्तक स्टडीज इन ethnomethdology में एक व्यवस्थित रूप में प्रस्तुत किया। तो 1967 में इन्होंने ethnomethdology जो कि एक पद्धति के रूप में प्रयोग किया है अपनी किस पुस्तक में, स्टडीज इन ethnomethdology में। इनकी बौद्धिक पृष्ठभूमि के निर्माण के संदर्भ में उन्होंने Talcott Parsons, Alfred Schutz, Aaron Gurvitch और एडमंड हुसर्ल के विचारों एवं सिद्धांतों के प्रभाव को स्वीकार किया है, अर्थात उनको पढ़ा, उनके कुछ विचारों से प्रभावित हुए। तो लोक विधि विज्ञान है क्या? लोक अर्थात इथनो, आमजन या जन साधारण, विधि मतलब पद्धति, विज्ञान मतलब लॉजी, अर्थात आमजन या जनसाधारण का अध्ययन करने वाला पद्धति या विज्ञान। दैनिक जीवन में किए जाने वाले व्यवहारों का वैज्ञानिक अध्ययन करने वाला सिद्धांत ethnomethdology को माना जाता है, लोक विधि विज्ञान को। आगे व्यक्ति के सामाजिक परिवेश में व्यक्ति द्वारा सामाजिक स्थितियों को चिन्हित, परिभाषित एवं विश्लेषित कर के क्रम में उसके द्वारा उपयोग में लाए जाने वाले संकेतों, तत्वों, आचार विचार, व्यवहार तथा नियमों इत्यादि के अध्ययन तथा विश्लेषण पर केंद्रित होता है। तो लोक विधि विज्ञान अध्ययन किसका करता है? व्यक्ति अपने परिवेश और परिस्थिति के अनुसार किन चिन्हों और संकेतों और आचार विचार व्यवहारों का प्रयोग करता है, उसका अध्ययन लोक विधि विज्ञान में किया जाता है। सामाजिक व्यवस्था में व्यक्ति अपनी सामाजिक अंतःक्रियाओं के अंतर्गत सांकेतिक अभिव्यक्तियों को अपनी समझ तथा अनुभव के अनुसार किस प्रकार और कैसे अर्थ प्रदान करते हैं। तो सामाजिक व्यवस्था होती है जब व्यक्ति के साथ उसकी अंतःक्रियाएं होती हैं तो व्यक्ति प्रत्येक संकेतों का निर्धारण व्यक्ति अपने अपने समझ एवं अनुभव के अनुसार करता है।
अल्फ्रेड शुट्ज के घटना विज्ञान के से संबंधित प्रस्थापनाओं के अनुसार व्यक्ति के जीवन में जगत से संबंधित सूचना एवं जानकारियाँ उनकी चेतना के संदर्भ में उसके ज्ञान का भंडार का निर्माण करती हैं। तो अल्फ्रेड शुट्ज ने क्या कहा है कि जो जीवन जगत संबंधित सूचनाएँ हैं या जानकारियाँ हैं, व्यक्ति की चेतना उनके संदर्भ में उसका भंडारण अर्थात करता है, चेतना में उस वह भंडारित रहता है, इसे उन्होंने ज्ञान का भंडार कहा है। आगे जो वस्तुतः उस व्यक्ति के लिए जीवन वास्तविक निर्माण करता है, सामाजिक व्यवस्था जीवन में व्यक्ति का ज्ञान भंडार उसके दैनिक जीवन में सीखने और समाजीकरण कर की प्रक्रिया द्वारा निर्मित होता है, यह व्यक्ति समाज द्वारा स्वीकृत होता है। तो उन्होंने ज्ञान का भंडार किसको कहा है? मूल्य, व्यवहार, विचार, मानदंड आदि को जो व्यक्ति समाजीकरण के माध्यम से सीखता है उसको उन्होंने ज्ञान के भंडार कहा है। किसने? अल्फ्रेड शुट्ज ने। तो समाजशास्त्र में गारफिंकल द्वारा प्रस्तुत लोक विधि विज्ञान को आगे चलकर इरविन गॉफमैन ने अन्य विचारकों एवं सिद्धांतकारों के साथ और भी विकसित एवं समृद्ध किया है। तो पहला हेराल्ड गारफिंकल हैं, जो कि 1917 से 2011 तक इनकी अवधि थी। लोक विधि विज्ञान सिद्धांत थ्योरी। तो इन्होंने अपना पीएचडी तो अमेरिका के हार्वर्ड विश्वविद्यालय से किया था और इन्होंने कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में अध्यापन कार्य किया है। लोक विधि विज्ञान के संदर्भ में गारफिंकल ने इस बात पर विशेष बल दिया है कि सामाजिक व्यवस्था के अंतर्गत लोक समाज में प्रचलित परंपरा, मूल्य, मान्यता, धारणा इत्यादि के प्रति स्वीकार्यता का भाव रखते हुए जिस प्रकार की क्रियाएँ एवं पारस्परिक अंतःक्रियाएँ करते हैं उसका अध्ययन किया जाना महत्वपूर्ण एवं आवश्यक है। तो गारफिंकल क्या कहते हैं? कहते हैं कि जो समाज, लोक समाज में प्रचलित परंपराएँ, मूल्य हैं, मान्यता, धारणा आदि हैं, उनको व्यक्ति किस भाव से स्वीकार करता है या अपने पारस्परिक अंतःक्रियाओं में प्रयोग करता है, उसका अध्ययन किया जाना बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस आवश्यक मानते हुए किसे उन्होंने प्रथाएँ, परंपराओं आदि को आवश्यकता मानते हुए कहा है कि उनकी दृष्टि में इस संदर्भ में प्रकार्यवाद अंतर्व्यवहारिक, अनुपयोगी एवं तथा अपूर्ण सिद्ध हुआ है, क्योंकि सामाजिक व्यवस्थाओं एवं क्रियाओं के प्रक्रिया के निर्माण में विकास एवं उनकी निरंतरता सामान्यतः व्यक्तियों के दैनिक अनुभवों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो गारफिंकल का क्या मानना है कि सामाजिक व्यवस्था या प्रक्रियाओं के निर्माण में विकास एवं उनकी निरंतरता में सामान्य रूप से व्यक्तियों के दैनिक जीवन के जो अनुभव होते हैं उसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है, न कि प्रकार्यवादी। अर्थात प्रकार्यवादी को इन्होंने अव्यवहारिक और अनुपयोगी सिद्ध हुआ कहा है।
किसके अध्ययन में? व्यक्ति के व्यवहार एवं मूल्यों के अध्ययन में इन्होंने प्रकार्यवाद को अनुपयोगी और अपूर्ण एवं अव्यवहारिक कहा, बताया है और कहा है कि व्यक्ति के विकास के या सामाजिक व्यवस्था के विकास में जो दैनिक जीवन के अनुभव हैं उनकी महत्वपूर्ण भूमिका है। लोक विधि विज्ञान अध्ययनों का उद्देश्य परकता को स्पष्ट करते हुए गारफिंकल कहते हैं कि यह स्वयं की उन पद्धतियों एवं प्रक्रियाओं का अनुसंधान या खोज है करने में केंद्रित करता है जो व्यक्तियों के दैनिक जीवन में है। तो उन्होंने लोक विधि विज्ञान के अध्ययन का एकमात्र उद्देश्य कहा है कि वह ऐसी पद्धति है जो व्यक्ति के दैनिक जीवन से संबंधित अध्ययन को करता है या खोज करता है। आगे आगे उन्होंने कहा कि लोक विधि विज्ञान की विषय वस्तु क्या थी। आगे लोक विधि विज्ञान अध्ययन किसका करता है? तो व्यक्ति के जीवन की वो परिस्थितियाँ जिनमें वह क्रियाएँ एवं अंतःक्रियाएँ करता है, अर्थात वातावरण कह सकते हैं, सामाजिक वातावरण। यहाँ पर मुख्यतः सामाजिक वातावरण को रख सकते हैं कि व्यक्ति जिस समाज में रहता है, जिस परिस्थिति में रहता है, उसी के अनुसार क्रिया एवं अंतःक्रिया करता है। व्यक्ति की क्रिया एवं अंतःक्रिया की भावना का मूल उद्देश्य क्या है? अर्थात व्यक्ति की जो क्रियाएँ होती हैं वह कहाँ से प्रेरित होकर होती हैं, उनकी भावना और उनके पीछे उसका उद्देश्य क्या है, इनका अध्ययन। देश काल में व्यक्ति क्रिया एवं अंतःक्रिया करता है, मतलब व्यक्ति हमेशा कुछ ना कुछ क्रियाएँ करता रहता है। व्यक्ति क्रिया एवं अंतःक्रिया के प्रयुक्त किए जाने वाले भाषा और उसका वितरण का आशय, अर्थात जिन व्यक्ति को क्रिया में अपने भाषा या प्रतीकों का प्रयोग करता है तो उसका वितरण किस प्रकार से हुआ, अर्थात उसका अर्थ क्या है, इन सब का अध्ययन ethnomethdology करता है। गारफिंकल के अनुसार उपरोक्त बिंदुओं में वर्णित विवरण एवं आशय विषय परिस्थिति सापेक्ष होते हैं। उन्होंने कहा कि जो बिंदु है वह परिस्थिति के अनुसार ही होते हैं और किस विषय पर चर्चा करनी है उसी की उसी के अनुसार ही भाषा आदि का प्रयोग किया जाएगा। और और लोक विधि विज्ञान इसका समाज सापेक्ष अध्ययन करता है, अर्थात लोक विधि विज्ञान जिस प्रकार से समाज सोचता है उसी प्रकार से लोक विधि विज्ञान के द्वारा अध्ययन किया जाता है। लोक विधि विज्ञान बौद्धिक एवं सैद्धांतिक आधार क्या है? तो आधुनिक बौद्धिक जगत में ज्ञान और विश्लेषण के संदर्भ में वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य तथा दार्शनिक परिप्रेक्ष्य के रूप में दो विशिष्ट प्रकार की प्रवृत्तियों का प्रभाव दिखाई देता है। कौन कौन सा? वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य और दार्शनिक परिप्रेक्ष्य। दार्शनिक परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत जैसे सुकरात, रूसो, अरस्तु जैसे दार्शनिक थे, वहीं वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत आप अल्बर्ट आइंस्टीन जैसे वैज्ञानिकों को रख सकते हैं। उस समय इस प्रकार की परिप्रेक्ष्य या प्रवृत्तियाँ चल रही थी।
आगे उन्होंने कहा, वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य के अनुसार विज्ञान ही मनुष्य के ज्ञान का स्रोत या आधार है। वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य मानता है कि हम विज्ञान के माध्यम से सभी के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और वही मनुष्य के ज्ञान का आधार है। समाजशास्त्र में विकसित हुई तार्किकता, वैज्ञानिकता, प्रत्यक्षवाद, अनुभववाद, विश्लेषणवाद आदि पर वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य का प्रभाव रहा है या सूचक है। इसके विपरीत दार्शनिक परिप्रेक्ष्य के अनुसार विज्ञान व्यक्ति की चेतना को मंद कर देता है। दार्शनिकों का क्या मानना है कि विज्ञान जो है व्यक्ति की चेतना को शिथिल कर देता है, उसकी बुद्धि पर प्रतिभा को उसके मानवता के मूल का लक्ष्य से भटकाता है। उन्होंने कहा विज्ञान जो है तो वह व्यक्तिवादता को बढ़ावा देता है, वह व्यक्ति के मानवता के मूल्यों से लक्ष्य, जो व्यक्ति का मुख्य मूल्य मानवता है, उस लक्ष्य से विज्ञान उसको भटका देता है। अपने वैज्ञानिक उपागम और पद्धति शास्त्रीय सीमाओं के कारण प्रत्यक्षवाद तथा अन्य समाजशास्त्रीय उपागम इनके अध्ययन में उपयोगी नहीं हो पाते हैं। किसके? गॉर्फिंकल के। गॉर्फिंकल के अध्ययन में ऐसा प्रत्यक्षवाद और अन्य समाजशास्त्रीय उपागम जिनका जिनका विज्ञान के वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य या विज्ञान से जुड़े हुए हैं तो वह उपयोगी नहीं है। पहले पहले घटना तथा घटना विज्ञान और उसके प्रभाव में शीघ्र पश्चात लोक विधि विज्ञान ने ऐसे अध्ययनों को उपयोगी एवं पद्धति शास्त्रीय उपागम प्रस्तुत किए हैं। उन्होंने कहा कि कुछ घटनाएँ ऐसी होती हैं जिनका अध्ययन हम वैज्ञानिकता के तर्क पर नहीं कर सकते हैं, उसकी मेजरमेंट पर नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए घटना विज्ञान का प्रसार हुआ। उसके कुछ ही समय पश्चात, जहाँ घटना विज्ञान लगभग 1940 के आसपास आई थी, उसके तत्पश्चात लोक विधि विज्ञान 1960 में ऐसे अध्ययनों मतलब जिनका विज्ञान अध्ययन नहीं कर सकता, उनके लिए बहुत ही जरूरी या आवश्यक उपागम माना गया। लोक विधि विज्ञान समाजशास्त्र की लघु श्रेणी है, अर्थात माइक्रो थ्योरी के अंतर्गत आता है। इसमें व्यक्ति को की क्रियाओं, क्रियाकलापों को ध्यान में रखकर अध्ययन करना किया जाता है, तो इसलिए इसको माइक्रो श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है। गारफिंकल के अनुसार लोक विधि विज्ञान का उद्देश्य जन सामान्य को अपने समाज के बारे में उसी वास्तविक रूप में व्यवहारिक और उपयोगी ज्ञान उपलब्ध कराना है, जिसमें वह स्वयं ही किसी व्यवहार, घटना, प्रक्रिया, अंतःक्रिया, वस्तु इत्यादि के बारे में अपने अनुभव का ज्ञान प्राप्त करता है। उन्होंने कहा कि लोक विधि विज्ञान का उद्देश्य जन सामान्य को अपने समाज के बारे में या वास्तविकता के व्यवहारिक रूप या उपयोगी जो कि वास्तव में यथार्थ में है, उसी के बारे में अध्ययन करके बताना है कि जिसके अंतर्गत व्यक्ति अपनी क्रियाएँ व अंतःक्रियाएँ करता है।
आगे इस संदर्भ में लोक चिकित्सा एथनोमेडिसिन से संबंधित व्यक्तियों के ज्ञान का उदाहरण प्रस्तुत किया जा सकता है, जिसके माध्यम से संबंधित समाजों में व्यक्ति कतिपय बीमारियों के बारे में अपने समाजों में प्रचलित परंपरागत लोक ज्ञान व्यवहारों, आवश्यक ज्ञान और अनुभव प्राप्त कर चिकित्सा की विधियों के उपायों पर कार्य करता है। तो <clears throat> गारफिंकल ने कहा कि इससे संदर्भ में हम लोक चिकित्सा के बारे में समझेंगे कि लोक चिकित्सा में वर्तमान के अध्ययन के माध्यम से रोज़मर्रा में जो बीमारियाँ हैं उनके बारे में समाज को पता चलता है और उसी के अनुभव के आधार, ज्ञान और अनुभव के आधार पर व्यक्ति चिकित्सा के विधियों, उपायों पर अपना कार्य करता है। लोक विज्ञान के अंतर्गत व्यक्तियों के दैनिक जीवन की सामान्य घटनाओं के व्यक्ति संदर्भित अध्ययन के साथ साथ व्यक्तियों के दैनिक जीवन में व्यवहारित व्यवहारिक या प्रचलित बोलियाँ, भाषा के सामाजिक पक्षों के विश्लेषण हेतु भी सम्मिलित रहते हैं। इन्होंने कहा लोक विधि विज्ञान में जो व्यक्ति अपने दैनिक जीवन में सामान्य घटनाएँ होती हैं उनके अध्ययन के अलावा भी व्यक्ति कुछ व्यवहार के लिए अपने बोली या भाषा या प्रतीक आदि का प्रयोग करता है, उनके पक्षों का विश्लेषण भी लोक विधि विज्ञान के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है, जिनके व्यवहार सामाजिक जीवन के यथार्थों को समझने एवं विश्लेषित करने का प्रयास किया जाता है, अर्थात जिनके सहारे ही सामाजिक जीवन की जो सच्चाई है, वास्तविकता है, उसको प्रस्तुत या विश्लेषित किया जाता है। अल्फ्रेड सूट्ज ने लोक विधि विज्ञान के उद्देश्य और प्रमुख कार्यों का सारांश प्रस्तुत करते हुए कहा है कि इसका उद्देश्य वैसी धारणाओं एवं सिद्धांतों के सिद्धांतों के विकास की दिशा में कार्य करना है, जिसके माध्यम से इसका पता लगाया जा सके कि व्यक्तियों द्वारा अपने दैनिक जीवन में यथार्थ की धारणा का निर्माण किस प्रकार किया जा सकता है, उसे किस प्रकार बनाए रखा जा सकता है और उसमें होने वाले परिवर्तन की प्रक्रियाओं को क्या है। तो सारांश क्या प्रस्तुत करते हैं कि लोक विधि विज्ञान किसका अध्ययन करता है और अपने दैनिक जीवन में यथार्थ का निर्माण किस प्रकार से करता है या किया जा सकता है और उसे किस प्रकार से बनाए रखा अर्थात स्थिर रखा जा सकता है तथा उसमें किस प्रकार के परिवर्तन होंगे और कैसे होंगे, इनका अध्ययन लोक विधि विज्ञान करता है। आगे लोक विधि विज्ञान के अपने सिद्धांत में गारफिंकल ने प्रकार्यवाद की इस मान्यता से असहमति व्यक्त की है कि सामाजिक तथ्यों का स्वयं का एक यथार्थ होता है तथा ये व्यक्तियों के ऊपर प्रभाव डालते हैं। इसके विपरीत उन्होंने अपनी लोक विधि विज्ञानवादी समान मान्यताओं को इस आधार पर आगे बढ़ाया कि इन्होंने प्रकार्यवाद सिद्धांतकारों की जो मान्यता थी कि सामाजिक तथ्य का स्वयं का एक यथार्थ होता है, इसका खंडन किया है और उन्होंने यह बताया कि ये व्यक्ति ही हैं जो अपने सामाजिक तथ्यों का निर्माण करते हैं और उन्हें अर्थ उपयोगिता एवं संदर्भ प्रदान करते हैं। जहाँ प्रकार्यवादियों का मानना था कि जो सामाजिक तथ्य हैं व्यक्ति उनके अनुसार ही व्यवहार करता है, वहीं गारफिंकल क्या कहते हैं कि व्यक्ति ही है जो कि सामाजिक तथ्यों का निर्माण करता है अर्थात परंपराएँ एवं मूल्यों का निर्माण व्यक्ति ही करता है, वह पहले से बने नहीं होते हैं। और वहीं पर कार्यवादी कहते हैं परंपराओं और मूल्य पहले से स्थापित हैं जिनके अनुसार व्यक्ति व्यवहार करता है, लेकिन व्यक्ति यहाँ ये कहते हैं कि व्यक्ति सामाजिक तथ्य अर्थात का निर्माण व्यक्ति करता है, व्यक्ति को इन्होंने केंद्र में रखा है और उसी के अनुसार उपयोगिता और संदर्भ प्रदान करता है। अर्थात निर्माण करते समय उसकी जिस प्रकार से ज़रूरत होगी उसी प्रकार के सामाजिक तथ्यों का निर्माण करेगा और उसी प्रकार का अर्थ उसमें प्रदान करता है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। आगे हम देखेंगे लोक विधि विज्ञान की प्रमुख अवधारणाएं। तो धन्यवाद।